हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Hum Tum or Zaika में। दोस्तों, आज हम Hum Tum or Zaika में बनाने जा रहे हैं Mango Cake. हाँ दोस्तों, हम Mango Cake बनाएंगे। आम सभी को बेहद पसंद होते हैं दोस्तों, और अगर उसका हम Cake बना लें तो तो मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए हम Mango Cake बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें चाहिए दो बड़े आम। आम आप अच्छे ले लीजिए, बड़े बड़े अच्छी क्वालिटी के, जिसमें पल्प अच्छा हो। इन आमों को दोस्तों मैंने पहले ही धोकर पोंछकर सुखा लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए एक कटोरी मैदा, आधा कटोरी शक्कर और आधा कटोरी तेल। इसके अलावा आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई चम्मच हम लेंगे बेकिंग सोडा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं दो आम जो हमने लिया था उसका हमने पल्प निकाल लिया है और एक कटोरी भरकर अच्छे से पल्प निकल गया है। अब हम एक जार ले लेंगे, मिक्सर जार, उसमें सारी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। सबसे पहले हम जार में डालेंगे तेल। अब हम इसमें डाल देंगे शक्कर। अब हम इसमें डाल देंगे मैंगो पल्प। अब हम इन तीनों चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और एक अच्छा सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है, अच्छे से पिस चुकी हैं और साथ ही हमारा बैटर बहुत ही स्मूदी बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब आप इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लीजिए। अब हम बाकी की चीज़ें दोस्तों हम इसमें धीरे-धीरे करके ऐड करेंगे। सबसे पहले हम एक छलनी लेंगे और इसमें मैदा छान लेंगे। मैदा को दोस्तों आप थोड़ा-थोड़ा कर कर ही छानिए, आधी-आधी मैदा छानिए। पहले आधी मैदा छान लीजिए।
और अब इसे अच्छे से इस बैटर में मिक्स कर लीजिए। इस तरीके से धीरे धीरे हाथ से मिलाते हुए मिक्स कीजिए। आप तेज़ी से इसे मत मिलाइए, बहुत ही आराम आराम से धीरे धीरे मिलाइए। तो दोस्तों, ये मैदा इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम बची हुई मैदा भी इसमें छान लेंगे, लेकिन साथ ही हम इस मैदा में आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई जो हमने बेकिंग सोडा रखा था वो इसमें डाल देते हैं। अब इन तीनों ही चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। अब इसे भी हम अच्छे से इस बैटर में मिक्स कर लेंगे। इसी तरीके से जैसे हमने पहले मिक्स किया था, धीरे धीरे मिलाते हुए, इस तरीके से मिलाते हुए हम Cake का बैटर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई हैं और बहुत ही अच्छे से हमारा स्मूदी बैटर बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही पतला भी नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। ये अच्छा खासा गाढ़ा हमने रखा है, इतना ही आपको भी रखना है। इसका टेक्सचर आप देख लीजिए और इसका गाढ़ापन भी आप देख लीजिए। ऐसा ही बैटर हम बनाकर Cake के लिए तैयार कर लेंगे। अब हम एक बर्तन में ऑयल डालेंगे और उसे ग्रीस करेंगे। Cake टिन दोस्तों अगर नहीं हो तो हम इस ऐसे बर्तन में Cake आराम से इजीली बना सकते हैं। ऐसा कोई आप बर्तन ले लीजिए और उसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। मैं ये Cake बिना Cake टिन के बना रही हूँ। अब हम इसमें एक चम्मच मैदा डालेंगे और उसे अच्छे से पूरे बर्तन में कोट कर लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो Cake है वो बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और बहुत ही इजीली बिना चिपके आराम से निकल जाएगा बनने के बाद। अब हम इसमें जो टिन हमने तैयार किया है, जो बर्तन तैयार किया है, हम उसमें सारा का सारा बैटर धीरे धीरे कर कर डाल देते हैं। तो दोस्तों सारा बैटर हमने डाल दिया है डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि एयर बबल्स जो हैं वो बिल्कुल निकल जाएं।
अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और उसके ऊपर हम कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई में हम एक प्लेट रख देंगे और उसके ऊपर Cake बनने के लिए हम रख देंगे। अब हम इसे एक थाली या प्लेट से जो पूरी इसको कवर कर ले उससे ढक देंगे। और अब हम इसे दोस्तों दो मिनट के लिए बिल्कुल तेज़ आंच रखेंगे और बाद में हम 25 से 30 मिनट इसे धीमी आंच पे बनने छोड़ देंगे। अब आप इसे एक तौलिया या कपड़े से ढक दीजिए इस तरीके से, जिससे इसकी भाप है वो अंदर ही बनी रहे, गर्माहट रहे और ये बहुत इजीली आराम से 25 से 30 मिनट में बनकर तैयार हो जाए। तो चलिए अब आप इसे ऐसे छोड़ दीजिए। तो दोस्तों चलिए हम चेक करते हैं, 25 से 30 मिनट हो गए हैं, लगभग 25 मिनट आराम से हो गए हैं। हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और Cake को चेक करते हैं कि बना है कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से Cake बनकर फूल कर ऊपर आ गया है। अब आप चाकू या चम्मच के सहारे इसे चेक कीजिए। चाकू हमारा बिल्कुल ही साफ़ निकल रहा है, इसका मतलब हमारा Cake बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और लगभग पाँच से दस मिनट इसे ठंडा होने ऐसे ही छोड़ देते हैं। आप देख सकते हैं Cake ने बर्तन को बिल्कुल छोड़ दिया है और बहुत ही अच्छे से ये बनकर रेडी हो गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं Cake ठंडा भी हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम इसे ऐसे इस तरीके से सारे साइड्स चाकू घुमाकर देख लेंगे और इस तरीके से प्लेट में इसे उल्टा कर कर निकाल लेंगे। अब आप इसे पीछे से टैप कीजिए इस तरीके से, बहुत ही आराम से आपका Cake निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों हमारा Cake बिल्कुल भी चिपका नहीं है, बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल भी इस बर्तन में चिपका नहीं है, बहुत ही आराम से निकल भी गया है। अब मैं आपको इसे काट कर भी दिखा देती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बहुत ही अच्छा Cake हमारा बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। ये देखिए कितना सुंदर Cake हमारा बनकर तैयार हुआ है।
तो दोस्तों आप भी बताइए आपको ये Cake कैसा लगा। आप भी इसे बना के देखिए, ट्राई कीजिए और साथ ही दोस्तों अपने सजेशन और फीडबैक्स कमेंट बॉक्स में मुझे दीजिए। इसे आप दोस्तों टिफ़िन में भी खा सक टिफ़िन में भी बच्चों को दे सकते हैं, वैसे भी खा सकते हैं। तो देख लीजिए हमारा Cake बहुत ही अच्छा बन गया है। आप दोस्तों Cake बनाइए और साथ ही मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.